देखिए फ्रेंड्स, कितने अच्छे अप्पम बने हैं, बिल्कुल भी कच्चे नहीं हैं, देखने में बहुत अच्छे लग रहे हैं, खाने में भी बहुत ही यम्मी है। आप अपने घर पे इसको बहुत प्यार से बना सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, राधे कृष्णा। kirti Goel ki rasoi में आपको बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपके लिए लेके आई हूँ अप्पम हेल्दी रेसिपी। बहुत ही हेल्दी अप्पम है ये, बहुत ही टेस्टी है। मैं आपको बताती हूँ मैंने इसमें किस किस चीज़ का इस्तेमाल किया है। मैंने यहाँ पे लिया है फ्रेंड्स 1.5 कप suji, 1 कप dahi, 1 medium size Simla mirch, half bowl मैंने यहाँ पे beans कट करके रखे हैं, एक छोटा टुकड़ा adrak कसी, 2 से 3 हरी मिर्ची, 1 medium size tamatar, 1 medium size प्याज। तो इन सब्जियों को मैंने यहाँ पे कट करके रखा हुआ है। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम क्या करते हैं, suji और dahi को मिक्स करते हैं, इसको अच्छे से बैटर तैयार करते हैं। इसके लिए हम पहले क्या करेंगे, एक बड़ा बाउल लेंगे, बड़ा बर्तन, जिसमें हम पहले dahi को ऐड करेंगे। इसको हम बहुत बढ़िया से इसको फेंट लेंगे, इसमें एक भी गुठली नहीं रहने देंगे, एकदम स्मूथ, एकदम क्रीमी होगा ये, बहुत ही बढ़िया। अभी अच्छे से तैयार हो गया। हम इसमें ऐड करेंगे suji, जो हमने यहाँ पे ली हुई थी 1.5 कप। इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स, हम यहाँ पे 1/4 कप लगभग पानी लेंगे, क्योंकि थिक हो गया है थोड़ा सा बैटर। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। बढ़िया अप्पम बनाने हैं तो आपको बैटर बहुत बढ़िया बनाना पड़ेगा। बैटर को बहुत अच्छे से मिक्स करना है, हमने गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए, वरना हमारे अप्पम अच्छे नहीं बनेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अब हम क्या करते हैं, इसको 15-20 मिनट के लिए रख देते हैं, जब तक हमारा बैटर अच्छे से तैयार हो जाएगा। इसको हम ढक कर रख देते हैं। जब तक हमने लिया है कढ़ाई, कढ़ाई में लिया है हमने 2 चम्मच देसी घी। अब देसी घी का स्वाद बहुत अच्छा आता है, घर का बना है फिर तो कोई बात ही नहीं है, बहुत अच्छी खुशबू, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो आप क्या करेंगे, आप घी को गर्म होने देंगे और उसके बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे kirti Goel ki rasoi की सबसे फेवरेट चीज़ हींग। मैंने यहाँ पे ली है 2 पिंच हींग, ये मैंने इसमें ऐड करी है। हींग का तो स्वाद और खुशबू ही अलग है फ्रेंड्स। मैंने यहाँ पे ऐड किया है हाफ स्पून राई दाना, ये देखिए, इसको भी हम चला लेंगे बढ़िया से, अच्छे से तैयार होगा।
यहाँ पे हमने लिया है कड़ी पत्ता। साउथ इंडियन डिश हो, ब्रेकफास्ट हो, उसमें कड़ी पत्ता ना हो ऐसा नहीं हो सकता। कड़ी पत्ते का अपनी एक स्मेल होती है, कड़ी पत्ते का अपना एक फ्लेवर होता है, बहुत ही अच्छा आता है। कड़ी पत्ते का हमें थोड़ा सा इसलिए कलर चेंज करना है, इसकी स्मेल और स्वाद बढ़ जाएगा। थोड़ा सा कलर चेंज होने तक हम इसको चलाएंगे। अब हम ऐड करेंगे इसमें प्याज जो हमने कट कर कर रखा है। आप चाहें तो प्याज बोल सकते हैं, onion बोल सकते हैं, कांदा बोल सकते हैं, जो आपको सूटेबल हो आप उस नाम से इसको पुकार सकते हैं। अब हमने क्या करना है, इस प्याज को गोल्डन ब्राउन कलर आने तक इसको अच्छे से भून लेना है, चला लेना है, हाथ को नहीं रोकना है, इसको बराबर चलाना है, वरना ये जल जाएगा। देखिए गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। हम इसमें हरी मिर्ची ऐड करेंगे जो हमने कट कर कर रखी हुई थी। कितना अच्छा कलर आ रहा है, बहुत ही प्यारा हरा कलर इसमें। अब हम इसमें ऐड करेंगे adrak, जो हमने adrak लेकर रखी हुई थी कसकर, छोटा टुकड़ा adrak का है ये फ्रेंड्स, बहुत अच्छा स्वाद आता है, सीजनेबल भी है, सर्दियों का मौसम है, adrak तो खाने में स्वाद ला देती है बढ़िया। इसमें हमने tamatar ऐड करने हैं जो हमने सब्जी कट करके रखी थी इसमें, इसको भी हमने मिक्स कर देना अच्छे से, ये मिक्स हो जाएगा। देखिए कितना अच्छा कलर आ रहा है इसमें, खुशबू तो बहुत ही अच्छी आ रही है फ्रेंड्स। अब हम इसमें ऐड करेंगे Simla mirch, आप कैप्सिकम भी बोल सकते हैं। कलर देखिए आप कितना सुंदर आ रहा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है ये देखने में। इसको चला देंगे हम अच्छे से, मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स हम यहाँ पे लेंगे जो हमने beans लिए हुए थे कट करके, उन beans को भी हम इसमें मिक्स कर देंगे। जो लोग अपना वेट लॉस करना चाहते हैं वो प्लीज़ अपने खाने में वेजिटेबल्स को लीजिए अच्छे से, आपका वेट लॉस होगा ही होगा। Simla mirch, beans, इन सब्जियों का इस्तेमाल कीजिए, tamatar का इस्तेमाल कीजिए, आपका वेट लॉस पक्का होगा। हेल्दी रेसिपीज़ मैं आपको बताती रहूँगी। यहाँ पे मैंने लिया है स्वाद अनुसार नमक, यहाँ पे स्पून नमक लिया मैंने, आप अपने स्वाद के हिसाब से नमक इसमें डाल सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर देना है फ्रेंड्स। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है क्योंकि इसमें Simla mirch और tamatar पड़ा है तो वो पानी वैसे भी सब्जी में छोड़ता है, तो इसलिए आप इसमें पानी ना डालें। इसको धीमी धीमी आंच पर ही रखें आप। और इसको हमको क्या करना है, एक प्लेट की सहायता से हम इसको ढक देंगे और 7 से 8 मिनट के बाद फ्रेंड हम इसको चेक करेंगे। तो देखिए आप, मैं इसको प्लेट से ढक देती हूँ। 7 से 8 मिनट के बाद मैं इसे चेक करूँगी। सिम गैस पे मैंने रख रखा है। अब मैं इसको चेक करती हूँ। 7 से 8 मिनट हमारे हो गए हैं। सब्जी हमारी कितनी अच्छे से गल गई है और कितनी बढ़िया लग रही है देखने में, स्मेल भी बहुत मज़ेदार आ रही है।
देखिए आप कितनी अच्छी लग रही है। अब हमको क्या करना है फ्रेंड्स, इसको एक प्लेट में निकाल लेना है कढ़ाई से और ठंडा होने तक हम इसका वेट करेंगे। फ्रेंड्स प्लीज़ आप गरम गरम सब्जी को suji में मिक्स ना करें, आपका बैटर ख़राब हो सकता है। तो आप प्लीज़ इसको अच्छे से ठंडा होने दें। ठंडा होने के बाद ही आप इसे यूज़ करें। जब तक हम क्या करते हैं, अप्पम स्टैंड को रखा है हमने। अप्पम स्टैंड को मैंने थोड़ा सा गर्म करके और फिर मैंने गैस को बंद कर दी है, जिससे कि थोड़ा सा ऑयल अच्छे से इस पर लग जाए, ये चिकना हो जाएगा। थोड़ी सी मैंने हीट दी थी इस पर और उसको घी लगाकर रखा है मैंने, थोड़ा चिकना होकर ग्रीस हो जाएगी इसमें। और गैस मैंने बंद कर दिया फ्रेंड। ये देखिए, जब तक हम क्या करते हैं, अपने बैटर में सब्जी को मिक्स करते हैं। जो हमने suji का बैटर लिया है, सब्जी हमारी ठंडी हो गई है, अब हम इसको मिक्स करते हैं। आप देख सकते हैं बैटर हमारा कितना कलरफुल लग रहा है, कितना बढ़िया लग रहा है ये देखने में भी। इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, लगभग वही 1/4 कप पानी ऐड करेंगे। इसमें टोटल फ्रेंड्स आधे कप पानी ऐड हो जाएगा। इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए बढ़िया तरीके से, सारी सब्जियों का स्वाद आना चाहिए। और सब्जियां देखिए कितनी सुंदर लग रही हैं बैटर में हमारे। हेल्दी तरीके से अप्पम बनाइए, बहुत ही टेस्टी बनेगा, सब्जियों का बढ़िया स्वाद आएगा इसमें। अब हम इसमें क्या इस्तेमाल करते हैं आपको बताते हैं। पहले तो हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक, क्योंकि हमने बैटर में नमक यूज़ नहीं करा था। लगभग ये हाफ स्पून ही नमक है। आप अपने स्वाद के हिसाब से इस्तेमाल कीजिए। आप नमक जिस तरीके से खाते हैं आप अपना स्वाद से इसमें नमक डालिए। अब हमारा सीक्रेट चीज़ आती है जो हमारे अप्पम को बहुत ही टेस्टी, बहुत ही सॉफ्ट बनाती है, वो है इनो। अब हम क्या ऐड करेंगे फ्रेंड्स, इनो। एक पाउच मैंने लिया है फ्रेंड, ज़्यादा नहीं लिया, एक पाउच से ही बहुत अच्छे बन जाएंगे। इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे फ्रेंड। प्लीज़ जिस टाइम आप बना रहे हो उसी टाइम पर आप इसमें इनो ऐड करो, पहले से नहीं करके रखना क्योंकि ये ख़राब हो जाएगा बैटर। इसको अच्छे से मिक्स कर देना है बढ़िया तरीके से, जैसे कि हमारे अप्पम बहुत ही अच्छे बने, एकदम सॉफ्ट बने। चलिए फ्रेंड्स, हम अपने बैटर को अप्पम स्टैंड में करते हैं एक एक स्पून के ज़रिए, क्योंकि एक साथ नहीं ज़्यादा करना है वरना ये फूल कर बाहर आ जाएगा, ख़राब हो जाएंगे हमारे सब सारे अप्पम। तो इसलिए हम क्या करते हैं, इसको इसमें ऐड करते हैं। देखिए किस तरीके से मैं कर रही हूँ, आप छोटे स्पून से भी कर सकते हैं। मैं इसका इस्तेमाल कर रही थी इसलिए मैंने इसी को यूज़ करा है। इस तरीके से चम्मच की सहायता से आप इसको बैटर को अप्पम स्टैंड में करिए।
बहुत ही अच्छे, बहुत ही टेस्टी, देखने में भी सुंदर, एकदम मज़ेदार अप्पम रेडी होंगे। आप ट्राई करें, आपको भी पसंद आएंगे, बच्चों को भी बहुत अच्छे लगते हैं ये। बहुत ही अच्छा हेल्दी नाश्ता है ये बच्चों के लिए भी। ये देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं देखने में। इस तरीके से हमने अपना सारा बैटर अप्पम स्टैंड में कर लेना है। बहुत ही बढ़िया लग रहे हैं देखने में फ्रेंड। अब हम क्या करते हैं, गैस ऑन कर देते हैं। हमने पहले इसलिए नहीं किया वरना हमारे अप्पम जलने शुरू हो जाएंगे सिकने की जगह, क्योंकि पहले से होगा हम जितने अप्पम इसमें सेट कर रहे हैं जब तक दूसरे करेंगे ये ख़राब हो जाएगा। इसको हम ढक कर रख देते हैं। ये मैंने 7 से 8 मिनट के लिए धीमी आंच पर रख रखा है। उसके बाद हम चेक करेंगे। फ्रेंड 7 से 8 मिनट हो गए हैं, हमने चेक किया है पलट कर, कितने अच्छे अप्पम रेडी हो रहे हैं, एकदम गोल्डन ब्राउन, बहुत ही सुंदर। देखिए कितने अच्छे रेडी हुए हैं। इतने टेस्टी अप्पम आप घर पे बना सकते हैं तो फिर क्यों ना बनाएं। बहुत ही टेस्टी अप्पम रेडी होंगे। इस तरीके से हमें सारे अप्पम को पलट लेना है। ये देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं ना। इस तरीके से हमको अप्पम बनाने हैं। आप बहुत ही ईजिली तरीके से घर पे बना सकते हैं। आपके घर पे नॉर्मल सी वेजिटेबल ये रहती है, बहुत ही अच्छी चीज़ है ये। हमारे घरों में इस तरीके की वेजिटेबल अवेलेबल रहती हैं तो आप आराम से बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी और हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छे हैं, क्योंकि वेजिटेबल ऐड है। वेजिटेबल हमारी बॉडी के लिए बहुत अच्छी होती है। और जो वेट लॉस जर्नी में है इस वक्त, जिन्होंने अपना वेट लॉस करना है वो सुबह कोई ब्रेकफास्ट ले सकते हैं। बहुत ही लाइट और बहुत ही हेल्दी है। अब हम इसको क्या करते हैं फ्रेंड्स, हल्का सा हमने देसी घी दिया है। आप चाहें तो ना भी दें, कोई ज़रूरत नहीं है, बट मैंने इसको टेस्ट के लिए थोड़ा सा दिया है। वैसे हमारे अप्पम रेडी है, ये आपकी चॉइस है, आप दोबारा से लगाना चाहते हैं या नहीं। अच्छे से इसको सेट कर लेना है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। इसको हम ढक देंगे, इसके ऊपर हमने इसका लिड लगा दिया है। बहुत ही अच्छे अप्पम रेडी होंगे। 5 से 7 मिनट के लिए करा है हमने फ्रेंड्स। अब हमारे रेडी हो गए हैं, क्योंकि ज़्यादा टाइम नहीं लगाना था हमें। एक साइड से वैसे भी सिक गए थे ये, इतने सुंदर हुए हैं। हमारे अप्पम रेडी हैं फ्रेंड्स। हम इसको एक ट्रे में सर्व करेंगे। फिर देखो आप कितने सुंदर लगते हैं। कोकोनट चटनी के साथ बहुत अच्छे लगते हैं फ्रेंड्स ये। और आप ट्राई कीजिए, आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। kirti Goel rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। Radhe Krishna friends, thank you so much.